और पब्लिक एट लार्ज जब कंज्यूमर फॉर्म में जाएगी और वहां पर लाखों की तादाद में ऐसे केस डलेंगे तो ऑब्वियसली ऐसे पर्सन के खिलाफ जरूर कार्रवाई होगी।
कुछ लोग राय देने के लिए बैठे हुए हैं कि इन्होंने सही किया या इन्होंने सही किया। कोई कानूनी जानकारी उनके पास नहीं है, कोई कानूनी नॉलेज उनके पास नहीं है, केवल विचारों का आदान प्रदान कर रहे हैं, केवल इस चक्कर में कि मुझे व्यूज मिल जाए। लेकिन कुछ लोग एक बड़ी गलती भी कर रहे हैं।
सरकार की नजर पड़ी, गाइडलाइंस तैयार करी, अब ऐसे सब लोगों को ऐसे वीडियोस बनाने बंद करने पड़ेंगे।
जी, दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आप सभी का स्वागत करता हूं। पिछली वीडियो में मैंने एक बात कही थी कि हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं है, मेरा उद्देश्य है कि सूरत बदलनी चाहिए। आज मेरे साथ स्टूडियो में स्पेशल गेस्ट हैं अधिवक्ता advocate yogesh aggarwal जी, जो जाने माने एडवोकेट हैं और खुद लॉ से संबंधित एक यूट्यूब चैनल चलाते हैं। आपके लिए लॉ से संबंधित बहुत सारी जानकारी लेकर आते हैं। विशेष अतिथि के रूप में मैंने आज इसलिए इनवाइट किया है क्योंकि आज बिजनेस कोचिंग के नाम पर, ऑनलाइन कोर्सेज के नाम पर बहुत सारे लोग मासूम जनता के साथ ऐसा फ्रॉड कर रहे हैं जिसकी वजह से लोग जो सपने देख रहे हैं आगे बढ़ने के, वो सपने तो टूट ही रहे हैं, फाइनेंशियली उनका परिवार भी कहीं ना कहीं सरवाइव कर रहा है। इसीलिए विशेष अतिथि के साथ हम जानेंगे कि क्या कानूनी प्रावधान उन लोगों के लिए हैं जो इस scam के शिकार हो चुके हैं। सबसे पहले advocate yogesh aggarwal जी, मैं आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं कि आपने बहुमूल्य समय निकाला और इस विषय पर बात करने के लिए आपने मुझे समय दिया।
Thank you sir, thank you, thank you very much. जी।
सर, सबसे पहले मैं बात पूछना चाहता हूं, कोई भी व्यक्ति यदि किसी भी स्पीकर का, किसी भी बिजनेस कोच का, किसी भी एक टीचर का कोई कोर्स करना चाहता है और उसको ये कहा जाता है कि आपको मैं जो ए कोर्स करवा रहा हूं वो ए कोर्स करने के बाद आप ए इंडस्ट्री में काम कर पाएंगे। उदाहरण के लिए कि आप बिजनेस कोचिंग का कोर्स कर रहे हैं और उसके बाद एक सफल बिजनेसमैन बन पाएंगे, या डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स कर रहे हैं उसके बाद एक सफल डिजिटल मार्केटर बन पाएंगे, या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोर्स कर रहे हैं और उसके बाद सफल इंपोर्टर या एक्सपोर्टर बन पाएंगे। ये तो बात रही कि जिस कोर्स से संबंधित ट्रेनिंग मैंने ली, ए कोर्स करने के बाद जब मैं उस कोर्स को कंप्लीट कर लेता हूं तो मुझे पता चलता है कि मैं ए काम कर ही नहीं पाऊंगा, मुझे तो कोई और काम करना होगा इनकम कमाने के लिए। ऐसे में वो व्यक्ति अपने आप को फंसा हुआ महसूस करता है और उसको ऐसा लगता है कि या तो मेरे पैसे वापस हो जाएं या मुझे कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे मैं पैसे कमा लूं।
जी।
तो क्या ये कानूनी रूप से उस व्यक्ति के फेवर की बात है या उस व्यक्ति के फेवर की बात है जिसने ऐसा scam उसके साथ किया?
देखिए अमित जी, अगर आप इसको scam के साथ जोड़ रहे हैं, क्योंकि जब हम scam की बात करते हैं तो पब्लिक एट लार्ज की बात होती है, और अगर कोई ऐसी एक्टिविटी पब्लिक एट लार्ज के अंदर हुई है जहां पर बहुत सारे लोगों को इस तरीके से चीट किया गया है, क्योंकि जब हम लॉ की बात करते हैं तो चीटिंग की एक डेफिनेशन है और चीटिंग के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है मेंसरिया, जिसके अंदर बोलते हैं कि शुरुआत में ही जिस पर्सन ने इस तरह के बिजनेस कोचिंग के कोर्सेज लॉन्च किए उसका इनिशियल मूवमेंट पे ही लोगों को चीट करने की इंटेंशन थी।
जी, जी, हम्म, जी, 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 हम्म,
अगर ये चीज़ प्रूव होती है तो उसके अगेंस्ट 420 का केस रजिस्टर्ड हो जाता है।
जी,
और पब्लिक एट लार्ज का मामला है तो इसके अंदर गवर्नमेंट भी आपको पता है बहुत जल्दी एक्टिव होती है और हमारा जुडिशरी सिस्टम भी एक्टिव हो जाएगा और ऐसे पर्सन को बिहाइंड the bar जाना पड़ेगा।
जी, जी,
लेकिन मैं फिर बोल रहा हूँ, कि ये मेंस रिया जरूर देखा जाएगा, क्या उस पर्सन को कोर्स लॉन्च करते टाइम उसने सोच लिया था कि मैं इस तरह के कोर्सेज बनाऊंगा जहां लोगों को लेयर करूंगा, वहां इनवाइट करूंगा, लोगों को बड़े-बड़े सपने दिखाऊंगा, और बड़े सपने दिखाने के बाद उसको पहले से ही मालूम था कि जो मैं वादे कर रहा हूं वो पूरे नहीं होंगे, और बाद में उनको ऐसी स्थिति में ले आके फंसा दूंगा, बाद में वो पर्सन किसी भी कारण से ना तो अपनी फीस वापस ले पाएगा और ना ही जो चीज़ उसको वादे कर रहे थे ना वो पूरे हो पाएंगे और उसका कैरियर भी चौपट हो जाएगा।
जी।
अगर ऐसी चीज़ प्रूव हो जाती है तो ये एक तरीके की चीटिंग है, फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी है और पूरे तरीके से scam है।
हम्म। इसका मतलब उस व्यक्ति ने जो पैसे फीस के रूप में उन्हें दिए हैं उसको वापस पाने का पूरा अधिकार उसके पास है।
जी।
और
देखिए, फीस वापसी का जो अधिकार है ये एक मैटर अलग तरीके पे चला जाता है, क्योंकि जब हम फीस वापसी की बात करते हैं तो ये एक सिविल राइट है एक पर्सन का।
जी।
आप यहाँ पर फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी और फी को आपस में कनेक्ट नहीं कर सकते।
अच्छा, मतलब एक तरह से वो फाइनेंशियल क्राइम हो गया।
जी, अगर अगर वो, वो फाइनेंशियल क्राइम के तरीके से देख रहे हैं तो उस पर्सन को वो क्राइम करने के बदले में सजा मिलेगी।
ठीक है।
यहाँ पर रिकवरी की बात नहीं हो रही है। अगर एक पर्सन ने, मान लीजिए एक स्टूडेंट है, उसने कोई कोर्स ज्वाइन करा और वो कोर्स में जाने के बाद वो सेटिस्फाई नहीं है, उसको लगता है यार ये कोर्स जो चीज़ मेरे को वादे करे गए थे, जो एडवर्टाइज करा गया था, उस तरीके का तो एक कोर्स ही नहीं है, तो there is a refund policy.
हम्म। जी।
अब तो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर ने पूरी तरीके से गाइडलाइंस बना रखी है, अगर कोई भी पर्सन इस तरह का कोर्स मार्केट के अंदर लेके आता है तो उसको अपनी रिफंड पॉलिसी देनी होती है।
हम्म। अच्छा।
अगर वो रिफंड पॉलिसी वहां पर है, वो रिफंड पॉलिसी का मैकेनिज्म है और किसी भी ऐसे कोर्स बेचने वाले ने वो मैकेनिज्म अपने प्रोस्पेक्टस के अंदर या अपने जितने भी ब्रोशर्स है उसमें डाला हुआ है, तो पर्सन रिफंड तो ले ही सकता है ना। और अगर वो रिफंड नहीं क्लेम कर रहा है, अगर वो रिफंड नहीं क्लेम कर रहा है और फ्यूचर में आकर के जब वो पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि जो भी पर्सन ऐसे कोर्सेज सेल कर रहा है उसके भी खर्चे होते हैं, एडवर्टीजमेंट में भी खर्चे होते हैं, जो वो टीचिंग स्टाफ लगा रहे हैं उसमें भी खर्चे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी खर्चे हैं।
देखिए, मैं मैं जी।
अब कोई पर्सन पूरा कोर्स कंप्लीट होने के बाद ये बोलता है जी मैं तो जो चीज़ मेरे को बोली गई थी वो दी नहीं गई। अब अगर ये सभी लोग बोल रहे हैं, पब्लिक एट लार्ज में चला गया मामला, तो मैंने बोला डिफरेंट हो जाता है मामला, क्योंकि वहां पर एक इंटेंशन देखी गई है कि पर्सन ने वो कोर्स लॉन्च ही लोगों को चीट करने के लिए गया गया।
जी। चीट करने के लिए किया।
लेकिन अगर कोई कोर्स से पर्सन सेटिस्फाई नहीं है और अपनी फीस रिफंड लेना चाहता है तो there is should be a mechanism, और अगर वो मैकेनिज्म नहीं है तो वो गाइडलाइंस को वायलेट कर रहे हैं और ऐसे पर्सन के खिलाफ तो कार्रवाई होगी, उसका इंस्टीट्यूट भी बंद हो जाएगा, उसकी रेपुटेशन भी खराब होगी और हो सकता है उसके खिलाफ जो भी लीगल कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं मैक्सिमम वो करे जाएंगे।
जी। जी नहीं, यहाँ पर मेरा एक प्रश्न भी, आपने कहा कि अपनी टर्म्स एंड कंडीशन में या रिफंड पॉलिसी में उन्होंने डाला हुआ है।
जी।
मैं एक बात आपसे कहता हूँ, मान लीजिए मैं एक स्टूडेंट हूँ और मैं एक कोर्स करने किसी के पास गया हूँ और उनके रिफंड पॉलिसी में लिखा हुआ है कि भाई अगर आप तीस दिन में सेटिस्फाइड नहीं होते तो आपकी हंड्रेड परसेंट फी रिफंड हो जाएगी।
जी।
क्लियर? तो आप कह रहे हैं डिक्लेरेशन उन्होंने कर दिया कि तीस दिन के अंदर कोई अगर मुझे अब मेरे कोर्स को पसंद नहीं करता है तो मैं फीस वापस कर दूंगा। लेकिन वो व्यक्ति एक तरफ तो उसको पता है मैंने पॉलिसी बनाई है, मेरे प्रोस्पेक्टस में लिखा है, मेरी वेबसाइट पे लिखा है, मेरी इंफॉर्मेशन में लिखा है। दूसरी ओर व्यक्ति उस स्टूडेंट को कन्विंस कर रहा है कि आप मुझ पर विश्वास करो, तीस दिन में कोई जादू नहीं होता, आप नब्बे दिन का पूरा कंप्लीट कोर्स करो, या आप हंड्रेड डेज मुझे दो, या आप दस घंटे रोजाना काम करो, पूरी मेहनत करो, मैं आपकी हैंड होल्डिंग सपोर्ट करूंगा। कैसे ना कैसे अपनी बातों में, अपने झांसे में लेकर मोटिवेट करके, चाहे बहला फुसला के या समझा के या बरगला के उस व्यक्ति को इस बात पर आश्रित कर देता है कि ठीक है, उस व्यक्ति को एग्री कर देता है कि भाई ठीक है सर, मैं तीन महीने का समय लगाता हूं। अब यहाँ पॉलिसी वायलेशन तो हुआ नहीं क्योंकि तीस दिन का समय भी निकल गया है ना, उसको झांसे में ले लिया गया।
तीस दिन का समय दे दिया गया।
तो ऐसी अवस्था में ता क्या तब भी उस व्यक्ति के पास अधिकार है कि अपनी फीस वापस मांग सके?
देखिए, अकॉर्डिंग टू अगर लॉ की बात करते हैं तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि अगर आपने कोई ऐसा ब्रोशर या कोई टर्म्स एंड कंडीशन साइन करके दिए हैं जहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर आपको तीस दिन के अंदर सेटिस्फेक्शन नहीं होती है तो आप अपना हंड्रेड परसेंट फीस वापस ले सकते हैं, और आफ्टर थर्टी डेज आप कह रहे हैं उसको बरगला दिया गया, उसको लेयर करा गया, नहीं नहीं थर्टी डेज में कुछ नहीं समझ में आता है।
जी। जी।
अगर उसने कोई एप्लीकेशन भी नहीं दी है थर्टी डेज के अंदर, क्योंकि अगर पर्सन को थर्टी डेज में समझ में आ गया कि जो चीज़ मेरे को दिखाई गई थी वो नहीं हो रही है, तो उसने कोई ना कोई तो एप्लीकेशन दी होगी वहाँ पर, उसके बाद ही तो उसको समझाया गया होगा नहीं अभी थर्टी डेज में कुछ नहीं होता, आप और इस कोर्स को कीजिए।
हम्म। जी। हम्म।
अगर ऐसा कोई सिस्टम नहीं उसके अंदर है, ऐसी कोई एप्लीकेशन नहीं है, तो पर्सन कोर्ट में जाके प्रूव कैसे करेगा कि मेरे को बीच में इस चीज़ के लिए इन बातों को लेकर के अलेवर करा गया।
देखिए, विद्यार्थी इस लेवल पर नहीं सोच पाता है सर। क्या होता है, एक अध्यापक के ऊपर पर विश्वास करके वो ये कह के कि भाई टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरा करियर बनाने की, और टीचर ये कहता है कि नहीं बेटा ये एक महीने में तो हो ही नहीं सकता, आप मेरे साथ स्टे करो। और उसने कहीं ना कहीं अपनी वीडियो के माध्यम से, अपने ऑडियो के माध्यम से, कंटेंट के माध्यम से, जूम के माध्यम से, ऑनलाइन मीटिंग के माध्यम से दूसरे तरीके से भी ये कह दिया कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें गारंटी करता हूं कि अगर नब्बे दिन में ये काम नहीं हुआ, दो घंटे रोजाना मेहनत करने पर काम नहीं हुआ, तो मेरा कोई अधिकार नहीं बनता वो फीस रखने का। कई ऐसी क्लिप्स हमारे पास हैं, कई ऐसे जूम की जो मीटिंग्स हैं उनके एविडेंस हमारे पास हैं, लोगों ने हमें शेयर किए हैं। तो क्या इस समस्या का समाधान सरकार उस पॉलिसी वायलेशन के अंतर्गत ही करेगी कि नहीं पॉलिसी वायलेशन हुआ नहीं है, या उन सबूतों को भी माना जाएगा कि हाँ ये भी एविडेंस है कि भाई आपने पॉलिसी वायलेशन में तो कुछ और डेज दिए हैं, लेकिन एक्चुअल में आपने कमिट करके उस व्यक्ति को उस वायलेशन के अंतर्गत लाके उसको पार करा के अपने आप को सेव कर लिया है।
अगर ऐसा है, अगर समझ गया मैं आपकी बात, अगर उसने ऐसे कोई चीज़ें बोली हैं, ऐसे वीडियोस या ऐसे एविडेंसेस अवेलेबल हैं जहां पर वो इस तरह की बातें कर रहा है कि भाई आप ठीक है, आप इतने दिन में टाइम में नहीं समझ में आएगा और मैं आपको कोर्स ख़त्म होने के बाद भी फीस वापस करूंगा, जिस पर्पज़ के लिए मैंने आपको सिखाया था, अगर वो पर्पज़ सॉल्व नहीं होता है तो आप बाद में भी अपनी रिकवरी को क्लेम कर सकते हैं, अपनी फ़ीस को रिफंड ले सकते हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन इसके लिए आपको एविडेंसेस कोर्ट के अंदर देने होंगे। अगर आप रिकवरी ऑफ डैमेजेस या जो भी आप उसके अंदर अपनी फी रिफंड मांग रहे हैं उसके लिए कोर्ट जाना होगा और कोर्ट से आपको
जी। देखिए, एक सामान्य व्यक्ति के लिए ना सर एक बड़ा मुश्किल टास्क हो जाता है कि भाई मैं किसी एक रेप्यूटेड व्यक्ति के सामने, क्योंकि एक विद्यार्थी जो जैसे तैसे अपना दस बीस हज़ार, पचास हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख पचानवे हज़ार जो भी फीस स्ट्रक्चर है वो बड़ी मुश्किल से इकट्ठा कर पा रहा है।
जी।
कुछ तो ऐसे केसेस भी आए हैं कि उन्होंने ज्वेलरी बेच दी है या घर का सामान बेच दिया है। एक तो ऐसा भी केस था जिसने अपने जानवर बेच दिए हैं, गाँव का व्यक्ति था।
तो ऐसे केस में वो व्यक्ति जो केवल एक कोर्स करने के लिए, एक उम्मीद के लिए सब कुछ बेच के आया हुआ है, क्या वो हमारे देश के कानूनी प्रावधान को समझने के लिए, वकील को हायर करने के लिए सक्षम हो पाएगा? और ऐसे में उस व्यक्ति को एक नोटिस भी भेज दिया जाता है कि अगर तूने अगर कोई भी गड़बड़ करी तो तेरे को उल्टा फंसा देंगे।
ये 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 बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं इस तरह के, क्योंकि स्टूडेंट्स का मामला है और अमाउंट भी मेरे को लगता है पंद्रह हज़ार से लेकर के पचास हज़ार तक का इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट लाखों रुपए तक का है।
जी सर, लाखों रुपए तक का है, हम बात मानते हैं कि बीस हजार से लेके लाख रुपए तक का।
लेकिन हम पब्लिक एट लार्ज की बात करते हैं तो उसमें हज़ारों के अंदर ज़्यादा व्यक्ति होंगे, ऐसे लोग ज़्यादा होंगे जिन्होंने पचास हज़ार, चालीस हज़ार, तीस हज़ार रुपये अमाउंट उसके अंदर दिया होगा।
जी। जी।
तो अगर हम बात करते हैं, देखिए हमारे देश के अंदर कंज्यूमर कोर्ट्स बनाए गए हैं।
हम्म।
अगर हम बात करते हैं लीगल ओपिनियन की, तो वहाँ पर कंज्यूमर कोर्ट्स के अंदर आपको कंप्लेंट डालने के लिए एडवोकेट की जरूरत नहीं है।
जी। अच्छा, मतलब सरकार आपको अब एक एडवोकेट देती है या एक पर्सन देती है?
आप अपनी जी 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 एडवोकेट भी देने की जरूरत नहीं है। वो कंज्यूमर फोरम्स का मैकेनिज्म इस तरीके से बनाया गया है, वहाँ पर एडवोकेट की जरूरत ही नहीं है। आप सिंपल अपनी सरल भाषा में, अपनी सरल भाषा में जो आपकी मातृभाषा है, इंग्लिश, हिंदी, जो भी आप लैंग्वेज जानते हैं, जिस भी सिटी के अंदर वो कोर्ट्स बनाए गए हैं, वहां पर जाकर के अपनी भाषा में कंप्लेंट लिख करके दे सकते हैं।
अच्छा। जी। शिकायत है।
और वहां पर जो कंप्लेंट के साथ फीस जमा होती है वो भी बहुत कम है। तो कंज्यूमर फोरम में ऐसे बच्चे, ऐसे स्टूडेंट जाकर के
मैं मैं एक उदाहरण के रूप में मानता हूं, मान लीजिए किसी एक कोर्स की फीस लेट से कि तीस हजार रुपये है, तो सरकार की कितनी फीस होगी उसके ऊपर लगने वाली?
जी उसमें कंज्यूमर अफेयर, जो कंज्यूमर कोर्ट्स के अंदर जो कोर्ट फीस लगती है, that is around hundred rupees.
अच्छा, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा फाइनेंशियल बर्डन उस व्यक्ति के ऊपर आएगा।
Nothing nothing. तो आ, बच्चों को समझना होगा, क्योंकि जैसे ही आप बात करते हैं कि इसके अंदर आपको लीगल कंसल्टेंसी की जरूरत है, किसी एडवोकेट की जरूरत है, कंज्यूमर फोरम पे जाने के लिए किसी एडवोकेट की जरूरत नहीं है।
हम्म।
और पब्लिक एट लार्ज जब कंज्यूमर फोरम में जाएगी और वहां पर लाखों की तादाद में ऐसे केस डलेंगे, तो ऑब्वियसली ऐसे पर्सन के खिलाफ जरूर कार्रवाई होगी।
जी। हम्म। दूसरा सर, एक बहुत बड़ा गर्म मुद्दा इस समय यूट्यूब पर चल रहा है, और वो क्या है कि देखिए दो तरह के लोग हैं जो यूट्यूब पर एक राइट इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं।
जी।
जैसे sandeep maheshwari जी एक वीडियो लेकर आए जिन्होंने उस scam के victim का कंटेंट रिकॉर्ड किया, उनकी जानकारी रिकॉर्ड की और पब्लिक के सामने लेकर आए। या मेरे चैनल पर एक रियल victim आया, सबसे पहले हमने उसका आईडी देखा कि भाई उस आईडी से क्या उसने वो कोर्स परचेज किया है या नहीं, उसकी पेमेंट डिटेल देखी, उसके बाद में उसका फीस स्ट्रक्चर, पूरा प्लान, उसको एक एक डिटेल पता थी और हर एक चीज़ को उसने मुझे एविडेंस दिए। उसके बाद उस व्यक्ति का हमने इंटरव्यू किया। बाकी सारे लोग जो है ना इधर उधर की बातें कर रहे हैं। कुछ लोग व्यूज के चक्कर में इस विषय पर बात कर रहे हैं कि कौन सही कौन गलत, मतलब खुद ही वो भारत का, भारत के न्यायालय बन गए, जजमेंट देने के लिए तैयार हैं, मतलब they are the decision maker कि कौन सही और कौन गलत।
जजमेंट देने के लिए तैयार है।
कुछ लोग राय देने के लिए बैठे हुए हैं कि इन्होंने सही किया या इन्होंने सही किया। कुछ लोग ये बताने के लिए बैठे हैं कि फीस मिलेगी या नहीं मिलेगी, अपने विचार।
जी।
कोई कानूनी जानकारी उनके पास नहीं है, कोई कानूनी नॉलेज उनके पास नहीं है, केवल विचारों का आदान प्रदान कर रहे हैं, केवल इस चक्कर में कि मुझे व्यूज मिल जाए। लेकिन कुछ लोग एक बड़ी गलती भी कर रहे हैं, जिसके साथ scam हुआ है, जिसके प्रति scam हुआ है, कहीं ना कहीं उनकी आइडेंटिटी को भी उजागर कर रहे हैं, एक दूसरे के नाम को उछाल भी रहे हैं अपने व्यूज के चक्कर में। तो उनके लिए क्या समस्या हो सकती है, ये भी एक बात जरूर बता दें आप।
देखिए, सबसे पहली बात तो जब हम बात करते हैं, क्योंकि मैंने भी ऐसे कुछ वीडियोस देखे हैं, आ, कुछ वीडियो ऐसे हैं जहां पर किसी का नाम नहीं लिया गया, आइडेंटिटी को डिस्क्लोज नहीं करा गया, तो वहां पर आप एक जनरल बात कर रहे हो कि ऑनलाइन बिजनेस कोचिंग के नाम पर इस तरीके से लोगों से पैसा ऐंठा जा रहा है।
आठ हजार
आने वाले टाइम में अगर कोई बच्चा online course ज्वाइन करने जा रहा है तो पहले वो उसकी आइडेंटिटी को, उस पर्सन को, उसके बैकग्राउंड को जान ले, क्योंकि ऐसा भी देखा गया है कि बहुत सारे कोचिंग कराने वाले लोगों का खुद का कोई बिजनेस ही नहीं था, या फिर उनके पास कोई मैनेजमेंट की डिग्री नहीं है, और कुछ तो ऐसे हैं जिनको खुद ही फाइनेंशियल ट्रबल है और वो जाकर के फाइनेंशियल कोचिंग दे रहे हैं या बिजनेस मैनेजमेंट सिखा रहे हैं।
जी। <laughs>
उनका खुद का तो कुछ काम चल नहीं रहा है, लेकिन लोगों को बिजनेस करना सिखा रहे हैं।
जी।
तो देखिए, जो वीडियोस पब्लिक को अवेयर कराने के लिए बनाए गए हैं कि इस तरीके से लोगों से पैसा लूटा जा रहा है और आप अवेयर रहें, आने वाले टाइम में पब्लिक को समझाया जा रहा है कि भाई इस तरह की चीज़ों से आप सावधान रहें।
हम्म हम्म हम्म। जी।
अगर कोई भी ऐसा कोर्स ज्वाइन कर रहे हैं तो उसको पहले अच्छे से जांच लें, उनकी कंटेंट को देख लें, उनके ब्रोशर्स देख लें, उनके प्रोस्पेक्टस देख लें और उसके बाद ज्वाइन करें।
जी।
लेकिन जब ये चीज़ें आई तो मैंने कुछ वीडियो ऐसे भी देखे हैं, कुछ लोग तो ऐसे हैं जो खुद अपने ऑनलाइन कोर्सेज चला रहे हैं और दूसरे online course के बारे में बोल रहे हैं ये चोर है।
हम्म। हम्म।
और क्या उनके बच्चे सारे सेटिस्फाई हैं? क्या उनके बच्चे भी तो हो सकते हैं कि जो सेटिस्फाई ना हो? तो scam क्या है ये तो अभी आउटकम ऑफ द केस बाद में पता लगेगा, लेकिन अब इसको मुद्दे को इतना गर्म कर दिया गया है कि अभी इसका क्या सीन बनेगा ये तो नजर नहीं आ रहा है।
जी।
लेकिन हाँ, मैं बार बार ये बोलता हूँ, scam वर्ड और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस दो चीजें अलग हैं, ठीक है।
जी।
scam बोलना, scam मतलब है पब्लिक एट लार्ज को लूट लिया गया, ठीक है। और अनट्रेड फेयर प्रैक्टिस इसलिए है क्योंकि मैं बार बार बोलता हूं कि ये अनफेयर प्रैक्टिस कर रहे हैं लोगों को, क्योंकि ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, अभी गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है इसके ऊपर। जैसे अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि फाइनेंस मार्केट के अंदर जो लोग स्टॉक ब्रोकर्स थे वो
हाँ, बहुत सारे लोग फाइनेंशियल रॉन्ग अपनी बैलेंस शीट दिखाकर, अपना पी एंड एल दिखाकर कि मैं, अच्छा एक और चीज और चली थी सर,
वो लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहे थे कि आप ये शेयर खरीदो, ये हो जाएगा, इससे।
इन्फ्लुएंस करने के लिए वो कैसे तैसे पैसे इकट्ठे करके रो, रोलेक्स की घड़ी खरीद रहे हैं, मर्सिडीज बीएमडब्ल्यू खरीद रहे हैं, चाहे वो ईएमआई पर चल रही है।
जी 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 अब देखो सरकार की नजर पड़ी, सेबी ने गाइडलाइंस तैयार करी, अब ऐसे सब लोगों को ऐसे वीडियोस बनाने बंद करने पड़ेंगे।
जी। जी।
तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। अब ये जो ऑनलाइन बिजनेस कोचिंग या जिस भी तरह की कोचिंग चल रही है, अभी गवर्नमेंट की इस पे नज़र नहीं है। लेकिन अगर गवर्नमेंट की नज़र जाएगी, गवर्नमेंट को लगेगा कि पब्लिक एट लार्ज को इस तरीके से लूटा जा रहा है इसके अंदर और लोग पैसा बनाने के लिए गलत तरह की प्रैक्टिस में आ गए हैं, तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी और गाइडलाइंस भी बनेगी और आने वाले टाइम में इसके ऊपर रोक भी लगाई जाएगी।
जी।
scam की बात आती है, अगर कोई ऐसा पर्सन scam कर रहा है जिसने चीटिंग करने के लिए ही लोगों को पहले दिन से ही प्लान ही चीटिंग करने का था कि मैं तो इस तरह का एक कोर्स बनाऊंगा, लोगों को इनवाइट करूंगा, उसके अंदर हजारों लाखों लोग बच्चों को पढ़ाऊंगा, एक बच्चे से दूसरे बच्चे को बुलाऊंगा, अपनी जेब भरूंगा और लोगों को लूट के खत्म कर दूंगा, ये scam है। और अगर किसी पर्सन ने ऐसा scam करा है तो वो जेल जरूर जाएगा।
यहां पर सर मेरे मन में एक विचार आता है, कई बार मैं इस बारे में सोचता हूं, कि गलत हमेशा खाली स्कैमर नहीं है या वो व्यक्ति नहीं जिसने ऐसा किया है, गलत वो लोग भी हैं जो झांसे में आ जाते हैं। भारत देश का एक दुर्भाग्य रहा है कि यहाँ पर बिजनेस कोचिंग के नाम पर या तो वो लोग बिजनेस कोचिंग कर रहे हैं जिन्होंने कभी अपनी जिंदगी में कोई व्यापार नहीं किया, कोई बिजनेस नहीं किया, कोई इंडस्ट्री नहीं देखी, कोई फैक्ट्री नहीं देखी, कोई सेल्स आउटलेट नहीं देखा, कोई शोरूम नहीं देखा, या कभी प्रोडक्शन नहीं किया, कभी इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं किया, वो लोगों को बता रहे हैं। या वो लोग बता रहे हैं जो अपने बिजनेस में फेल हो गए हैं, काम धंधा चला नहीं तो चलो यही सिखाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति बिजनेसमैन बनना चाहता है। इस समय मार्केट में एक सिनेरियो क्या चल रहा है कि जॉब तो दुनिया की सबसे बुरी चीज़ है। अगर आप जॉब कर रहे हो तो आप एक अपराध कर रहे हो एक तरह से। हर व्यक्ति बिजनेस ओनर बनना चाहता है, एंटरप्रेन्योर बनना चाहता है, सोलरप्रेन्योर बनना चाहता है, पता नहीं क्या क्या बनना चाहता है।
लेकिन ये चीज़ बना दी गई है, ऐसा नहीं है कि जॉब में प्रोस्पेक्ट्स नहीं है या जॉब में अच्छी जॉब्स नहीं मिलती हैं, क्योंकि जब एक यंगस्टर एक एज, ऐसी एज में होता है जिसको सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया जाता है पैसा कमाने के लिए।
जी,
अभी वो ट्वेल्थ करके निकला या ग्रेजुएशन के बीच में, वो देखता है यार ये तो, ये लोग देखो कितना ऐश कर रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ दिखाई जाती हैं, बड़े बंगले दिखाए जाते हैं, लाइफस्टाइल दिखाया जाता है, और एक जॉब करने वाले के सामने ये चीज़ें नहीं दिखी दिखाई जाती। तो ऐसा लगता है यार एंटरप्रेन्योर ही आज की डेट में इकोनॉमी चला रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है, अच्छी जॉब्स भी अवेलेबल हैं।
सब कुछ है, वही इकोनॉमी चलाएगा।
और यंगस्टर जब इस तरह की चीज़ें देखते हैं वहाँ से इम्प्रेस होते हैं, और डिजिटल मीडिया इसको बहुत जल्दी लोगों के दिमाग तक पहुँचा देता है, तो कहीं ना कहीं वो जो इम्प्रेशन है वो लेकर के बच्चा वहाँ पहुँचता है, वहाँ पर वो उस चीज़ को पकड़ लेता है, गलत तरीके से पकड़ लेता है।
जी।
और अब कई बार तो ऐसा देखा गया है ऐसे बच्चे अपना भविष्य भी चौपट कर लेते हैं।
जी, मेरा तो ये कहना है कि अगर आप कोई बिजनेस कोचिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले सामने वाले व्यक्ति के बारे में जानें कि क्या उसने रियल लाइफ में बिजनेस किया है, अगर किया है तो कितनी सफलता हासिल की है और उस सफलता के आधार पर वो हमें क्या बता के गाइड करना चाह रहा है।
जी बिल्कुल,
दूसरा, उसका उद्देश्य कहीं ऐसा ही तो नहीं है कि पैसा कमाना है मुझे।
पैसा कमाना है, बिल्कुल।
एक गुरु का जो हमारे देश में पहले गुरुकुल कल्चर हुआ करता था, वहाँ गुरु का उद्देश्य पैसा कमाना नहीं होता था। गुरु का जो उद्देश्य होता था वो ये होता था कि वो अपनी अच्छी से अच्छी योग्यता अपने शिष्यों को दे और एक सफल शिष्य तैयार कर सके। लेकिन यहाँ कभी भी ऐसा नहीं था कि वहाँ मनी गुरु एक मनी मेकिंग मशीन बन जाए। वो बिल्कुल निचोड़ के गन्ने का जैसे रस निकाल लेते हैं ना, तो विद्यार्थी की फाइनेंशियल पावर को निकाल ले और फिर बोले कि बेटा तुम कुछ करने लायक नहीं हो तो तुम्हें वो करना पड़ेगा जो मैं बताऊंगा।
मैं तो इसमें बड़ा सिंपल सा अमित जी एक बोलूंगा, अगर किसी को भी इस तरह की कोचिंग ज्वाइन करनी है तो बैकग्राउंड में कुछ चीज़ें जरूर देख लें, उनमें से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अगर उनमें से कुछ भी आपको नजर आता है तो ऐसी कोचिंग में आप जा सकते हैं। जैसे सबसे पहली चीज़, जो बिजनेस कोच आपको कोचिंग देने जा रहा है, क्या उसने कभी बिजनेस किया है?
जी।
मेरे को लगता है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर कोई ऐसा बिजनेस कोच है जो आपको बिजनेस करना सिखा रहा है, अगर उसने कभी बिजनेस नहीं करा है तो बिजनेस कोचिंग क्या देगा? फर्स्ट,
बिल्कुल ठीक, ऐसे समझ लो कि हवाई जहाज उड़ाना सीखें, लेकिन मुझे हवाई जहाज उड़ाना नहीं आता, मैं पेपर पे सिखा सकता हूँ।
हाँ, हमने कभी हवाई जहाज नहीं उड़ाया, हम पेपर पे सिखा सकते हैं।
<laughs>
दूसरा, अगर मान लीजिए चलो कोई ऐसा कोच है जिसने कभी बिजनेस नहीं करा है, जरूरी नहीं है कि यूनिवर्सिटीज में जो लोग पढ़ाते हैं वो जरूरी नहीं है कि उन्होंने कभी उस इंडस्ट्री में काम करा हो, लेकिन उनके पास क्वालिफिकेशन होती है।
सर उनके पास दो चीजें हो गई ना, या तो प्रैक्टिकल क्वालिफिकेशन या टेक्निकल क्वालिफिकेशन।
या तो प्रैक्टिकल, यस यस। तो दूसरी चीज, अगर उसने बिजनेस नहीं करा है तो उसकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन जरूर देख लें कि जो पर्सन आपको कोच करने जा रहा है क्या उसकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन उस तरह के मैनेजमेंट कोर्सेज को कराने की है।
जी जी।
अब मैं कहता हूं चलो ठीक है, ये पहली भी नहीं है, पहली बात भी फुलफिल नहीं हो रही है, दूसरी बात भी फुलफिल नहीं हो रही है, तीसरी चीज क्या वो खुद ट्रबल में तो नहीं है? मैं बार बार बोलता हूँ ऐसे बिजनेस कोच हैं जो खुद ट्रबल में लोगों को बिजनेस करना सिखा रहे हैं। पहले देख तो लीजिए कि जो पर्सन आपको सिखाने जा रहा है क्या उसका मोटिव पैसा बनाना ही तो नहीं है, वो रियलिटी में कुछ सिखा करके आपको कोई वैल्यू ऐड कर रहा है आपकी जिंदगी में।
जी
अगर आपको लगता है वो वैल्यू ऐड कर सकता है तो देखो, क्योंकि कोई भी चीज़ आप सीखते हो आपके पूरी जिंदगी काम आती है वो।
जी।
मैं कभी ये नहीं बोलूंगा कि कोई चीज़ सीखी हुई खराब होती है।
जी।
आपने कुछ भी सीखा है उस पैसे की वैल्यू से ज़्यादा उस जो वैल्यू एडिशन आप लेके आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
जी। लेकिन सर कई बार क्या होता है, वैल्यू एडिशन का भी एक लेवल है। मैं कहता हूं, मान लीजिए एक बच्चा बचपन में अपने पिता से कहता है कि पापा जी मुझे साइकिल चाहिए, तो पिताजी उसको कहते हैं मेरे पास साइकिल है, ले मैंने तुझे साइकिल दे दी। बच्चा है पाँच साल का और साइकिल है बाईस इंच की, फुल एटलस वाली जो पहले चला करती थी। अब वो बच्चा साइकिल भी है उसके पास, पर वो उसको चला भी नहीं सकता। बिजनेस कोचिंग में क्या हो रहा है, जो हाई लेवल ऑफ कंसल्टिंग है उस लेवल का कंटेंट डिलीवर कर दिया जा रहा है उस व्यक्ति को जिसकी एलिजिबिलिटी नहीं है, है ना।
एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी नहीं है, एलिजिबिलिटी नहीं है। तो
तो वो अब वो विचार बनाएगा कि या तो मैं बीस साल इंतजार करूं तभी साइकिल को चला पाऊं, या बीस साल तक कैसे सर्वाइव करके साइकिल लेवल का बन पाऊं।
अगेन मैं यही बोलूंगा कि गवर्नमेंट को इसके अंदर आना पड़ेगा, इस अनऑर्गेनाइज सेक्टर के ऊपर देखना पड़ेगा, नज़र डालनी पड़ेगी और कुछ ऐसी गाइडलाइंस तैयार करनी पड़ेगी जहां पर ये देखा जाए कि कोई भी इस तरह की ऑनलाइन कोर्सेज को जो सेल कर रहे हैं उसमें स्टूडेंट की एलिजिबिलिटी भी देखी जाए, पढ़ाने वाले का भी क्वालिफिकेशन देखा जाए और उसका बैकग्राउंड भी देखा जाए, तभी कोई इस चीज़ के अंदर रजिस्टर्ड हो।
जी जी
और अगर कोई इन चीज़ों को नज़रअंदाज करके कोर्सेज को चलाता है तो उसके ऊपर कोई ना कोई पीनल चार्जेस जरूर होने चाहिए और उसके ऊपर कार्रवाई जरूर होनी चाहिए ताकि फ्यूचर में इस तरह की चीज़ों को रोका जा सके, फ्यूचर में ऐसे scam ना हो।
जी ग्रेट। तो रैपिड फास्ट सर हम पांच चीजें जानेंगे।
जी।
ये तो बात रही कि क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, क्या प्रावधान है। मैं ये बोलना चाहता हूं कि जिन व्यक्तियों के साथ ऐसा हो चुका है वो पांच स्टेप्स पहले कौन-कौन से लें ताकि वो कहीं ना कहीं फी रिकवरी लेवल तक पहुंच सकें।
जरूर जरूर। सबसे सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली चीज़, file a complaint before the authorities.
First step. ji
जैसे मैंने बताया कि कंज्यूमर अफेयर में, कंज्यूमर फॉर्म्स के अंदर जाकर के कंप्लेंट दे। अगर किसी के साथ चीटिंग हुई है तो पुलिस स्टेशन में जाकर के कंप्लेंट दे।
जी।
अगर पुलिस उसके ऊपर सुनवाई नहीं करती है तो कोर्ट का रुख अपनाए, वहां पर एक सौ छप्पन तीन सीआरपीसी के अंतर्गत एफआईआर की गुहार लगाएं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन ने ज़्यादा अमाउंट दिया है और उसको लगता है कि मेरे को ये पैसा वापस लेना है और उसके पास एविडेंसेस हैं, ऐसे एविडेंसेस हैं जहां पर उस पर्सन ने बोला है कि अगर आपका ये पर्पस सोल्व नहीं होता तो मैं पैसे वापस करूंगा, तो कोर्ट के अंदर जाकर के, सिविल कोर्ट के अंदर जाकर के रिकवरी ऑफ डैमेजेस का सूट फाइल करे।
जी।
उससे अपने पैसे तो मांगे ही मांगे, साथ में जो उसके कारण समय खराब हुआ है, जो उसका कैरियर बर्बाद हुआ है, उसको लेकर के डैमेजेस क्लेम करे।
Great. Third step sir.
देखिए मैंने तो सारे स्टेप बता दिए हैं, इसके अलावा अब मेरे को लगता है कि अगर किसी को गाइडेंस की ज़रूरत है तो हम कोई ऐसी मीट रख सकते हैं जहाँ पर स्टूडेंट्स को हम गाइड करें, बुलाएं।
सर यही मैं सुनना चाहता था। नेक्स्ट स्टेप हम जो थर्ड और फोर्थ और फिफ्थ की बात करें ना, वो ये है कि हम बहुत जल्दी दिल्ली में एक लोकेशन हम आपके साथ शेयर करेंगे, सभी लोगों के साथ शेयर करेंगे। उस लोकेशन, उस वेन्यू पर हम एक मीट करने जा रहे हैं जो मीट एक्सपर्ट एडवाइस के साथ होगी, जहां एडवोकेट्स का पूरा पैनल होगा और हर उस victim को जिसके साथ कुछ चीटिंग हुई है उसको उसकी उसकी सुनवाई भी होगी, उसकी बात को सही तरीके से कानूनी प्रावधान के अंतर्गत कैसे पूरा किया जा सकता है और कैसे वो अपनी चीज़ों को रिकवर कर सकता है, इसकी पूरी जानकारी होगी सर।
बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इस टाइम लोग मिसगाइड भी हो रहे हैं।
जी।
ऐसे बहुत सारे वीडियोस बन गए हैं जिसके अंदर लोगों को लग रहा है कि पता नहीं क्या हो जाएगा।
हम्म।
देखना पड़ेगा, चीज, ये सारी चीज़ सर्कमस्टांसिस पे हैं, जरूरी नहीं है कि victim को पैसा वापस मिल जाए।
जी। जी।
अब देखना पड़ेगा उनके साथ क्या हुआ है। मैंने बोला ना चीटिंग, scam, ये सारी चीज़ें अलग अलग हैं, आप सबको मिक्स नहीं कर सकते हो।
अलग अलग है।
किसी एक पर्सन को अगर कोई चीज़ सेटिस्फाई नहीं कर रही है तो उसका मतलब ये नहीं कि सबको सब सेटिस्फाई नहीं है।
जी। जी।
अगर पब्लिक एट लार्ज पे कोई चीज़ गई है, पब, बहुत सारे लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया तो जरूर वो scam का रूप ले सकता है। और ऐसे लोगों को बुला करके हम गाइड कर सकते हैं कि वो क्या लीगल प्रावधान अपना करके इस चीज़ से ओवरकम कर सकते हैं।
तो सर मुझे उसमें आपका समय चाहिए और आप मुझे वादा करें मेरी ऑडियंस के सामने कि हम लोग उस मीट में आ रहे हैं।
जरूर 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 आएंगे।
आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
Thank you sir,
तो फ्रेंड्स मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अब जो legal meet हम आप लोगों के लिए ऑर्गेनाइज कर रहे हैं उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अपने आप को रजिस्टर करें। रजिस्टर करेंगे क्योंकि लिमिटेड सीट्स हैं तो सिलेक्टेड लोगों को हम इनवाइट करेंगे। अगर आपको लगता है कि आप अपनी बात ऑन कैमरा बोल सकते हैं तो वेल एंड गुड, अगर ऑन कैमरा ना बोलना चाहें तो आपकी पहचान को गुप्त रखा जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों के साथ शेयर करें जिनके साथ चीटिंग हुई है या किसी भी तरह से कहीं भी online course के वो victim रहे हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी और मेरे साथ advocate yogesh aggarwal जी, हम दोनों आप लोगों के सुनहरे भविष्य की कामना करते हैं।
thank you.
सर बोलते हैं एक बार, जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।